शासनेश प्रभु महावीर को वंदन, उन्हीं की आज्ञा में विचरण करने वाले गुरु भगवंतों को कोटिशः नमन। मेरे श्रद्धा के केंद्र आचार्य भगवान श्री हीराचंद जी महाराज साहब को कोटिशः वंदन। उपाध्याय प्रवर के गुण स्मरण, साध्वी प्रमुखा महासती श्री तेज कंवर जी महाराज साहब को कोटिशः वंदन करने के पश्चात धर्म प्रेमी बंधुओं बहनों सादर जय जिनेन्द्र। कर्म प्रकृति का थोकड़ा चल रहा है। कर्म प्रकृति के थोकड़े के अंतर्गत कर्म के स्वरूप को समझने का, उसको तोड़ने के अनेक साधनों का वर्णन बराबर चल रहा है। उनमें कल हमने धर्म के स्वरूप को समझने का प्रयास किया और धर्म के स्वरूप को समझने के लिए हमने पहला उसका सूत्र लिया कि पर को पीड़ा नहीं देवें, पर पीड़ा से बचना ये धर्म होता है। कर्म को काटने के लिए, कर्मों को कमजोर करने के लिए, कर्मों को शिथिल करने के लिए पहला सूत्र हमने लिया था कि पर से, पर पीड़ा से बचने का कार्य हमको करना है। यानी कि कल बताया गया था धर्म जो है हमारा जैन दर्शन धर्म बताता है त्याग में धर्म, त्याग को ही धर्म बताता है, भोग को धर्म नहीं बताता है। और वो धर्म कैसा है तो पर पीड़ा से बचा जाता है वो धर्म होता है। दूसरा बताया था कर्तव्य निर्वहन, और तीसरा बताया था इच्छाओं पे नियंत्रण। ये तीन रूप में धर्म कहलाता है। कौन सा धर्म कहलाता है? जो धर्म आत्म धर्म है। यहाँ पे गृहस्थ धर्म की बात नहीं है, यहाँ पे श्रावक की बात है, साधु की बात है। और श्रावक और साधु जो धर्म का पालन करते हैं, कर्मों को काटने के लिए, कर्मों को कमजोर करने के लिए, वो पर पीड़ा से बचते हैं, कर्तव्य का निर्वहन करते हैं और इच्छाओं पर नियंत्रण करते हैं। कर्तव्य का निर्वहन यहाँ पर अपने आत्मा का कर्तव्य की बात है, यहाँ पर परिवार के कर्तव्य की, समाज के कर्तव्य की बात नहीं है। इस प्रकार से, इस प्रकार से इस बात का विशेष ध्यान रखें। तो कल हमने बात की थी कि पर से पीड़ा से बचना, इनको अगर दूसरे रूप में कहा जाए तो वही अहिंसा, संयम और तप, इनका दूसरा नाम वही है, क्योंकि दसवें कालिक के पहले अध्ययन में बताया है धर्म किसको कहा है, श्रेष्ठ धर्म अहिंसा, संयम और तप वाला जो धर्म है उसी को श्रेष्ठ धर्म कहा है। और वो धर्म ही कर्म को काटने वाला बनता है, कर्मों को तोड़ने वाला बनता है, कर्मों के शिथिल करने वाला बनता है। तो हमको पर की पीड़ा से बचना चाहिए, इसकी बात अपन ने करी है। हमको दूसरा हमारे कर्तव्य का निर्वहन करना चाहिए। प्रत्येक श्रावक के कर्तव्य होते हैं, प्रत्येक साधु के कर्तव्य होते हैं, प्रत्येक व्यक्ति के अपने अपने कर्तव्य होते हैं। उसके परिवार के प्रति भी कर्तव्य होते हैं, तो उसके समाज के प्रति भी कर्तव्य होते हैं, तो देश के प्रति भी कर्तव्य होते हैं, लेकिन अपनी आत्मा के प्रति भी कर्तव्य होता है। तो आत्मा के प्रति जो कर्तव्य होता है वो क्या होते हैं? देखिए, अनादिकाल से हम शरीर और आत्मा इन दोनों से संयुक्त जुड़े हुए हैं, शरीर और आत्मा से जुड़े हुए हैं। और शरीर के जो कार्य है वो तो हम प्रतिदिन करते हैं, शरीर के जो कार्य है वो हम प्रतिदिन करते हैं इस कारण से, लेकिन शरीर के कार्य हम प्रतिदिन करते हैं लेकिन आत्मा के कार्य हम प्रतिदिन नहीं करते हैं। तो आत्मा के कौन से कार्य होते हैं, शरीर के कौन से कार्य होते हैं, उनको जान करके शरीर के कार्य तो हमको करना ही पड़ता है, हम आत्मा के कार्य भी करने का लक्ष्य रखेंगे तो कर्मों के बंधनों को हम तोड़ने वाले बन जाएंगे। शरीर के छह कर्तव्य बताएं, शरीर के छह कार्य हम प्रतिदिन ही करते हैं। देखिए एक दोहा आता है, खान पान परिधान पट निद्रा मूत्र पुरीष, ये छह कर्म हर कोई करे राजा रंक सरीख। क्या है सूत्र, क्या है? हम कर्तव्य की बात कर रहे हैं। हमारे शरीर के छह कार्य हम प्रतिदिन करते हैं, वैसे ही हमको हमारे आत्मा के भी छह कार्य प्रतिदिन करना चाहिए। शरीर के कौन कौन से छह कार्य हम प्रतिदिन करते हैं उसके लिए दोहा बताया जाता है, खान पान परिधान पट निद्रा मूत्र पुरीष, ये छह कर्म हर कोई करे राजा रंक सरीख। देखिए ये छह कार्य शरीर के हम प्रतिदिन करते हैं। हम शरीर के लिए प्रतिदिन खाते भी हैं, हम शरीर के लिए डेली प्रतिदिन पानी भी पीते हैं, हम शरीर के लिए कपड़े भी पहनते हैं, प्रधान पति यानी वस्त्रों को पहनना, हम शरीर के लिए निद्रा, निद्रा भी लेते हैं, हम शरीर का कार्य लघु शंका भी करते हैं और हम शरीर के कार्य दीर्घ शंका भी करते हैं। ये छह कार्य हम प्रतिदिन शरीर के करते हैं। पहला होता है खाना, दूसरा होता है पीना, तीसरा होता है कपड़े पहनना, चौथा होता है नींद लेना, पांचवा होता है लघु शंका और छठा होता है दीर्घ शंका। शरीर के छह कार्य हर व्यक्ति करता है, चाहे से वो राजा हो चाहे वो भिखारी हो, दोनों समान है। दोनों कौन है? समान है। इन छह कर्मों को करने में दोनों समान है। खाना, पीना, सोना, कपड़े पहनना और लघु शंका और दीर्घ शंका यानी लेटरिन बाथरूम। ये देखिए, ये छह कार्य शरीर के हमको प्रतिदिन करने चाहिए, हम करते हैं। शरीर के हम छह कार्य प्रतिदिन करते हैं, लेकिन जिस शरीर की कीमत हमारी आत्मा के पीछे है, उस आत्मा के छह कार्य भी हम प्रतिदिन करते हैं, तो फिर हम कर्मों को काटने वाले बनते हैं। हम आत्मा के सही कर्तव्य को निभाते हैं, हम शरीर और आत्मा के भेद विज्ञान को जान करके कर्मों को तोड़ने वाले बन सकते हैं। तो शरीर के तो छह कार्य आपने ध्यान में ले लिए, अब छह कार्य आत्मा के बताए गए हैं। उन छह कार्यों को हम कैसे करते हैं और अगर नहीं करते हैं तो करने का प्रयास करें, ताकि हम जो हैं हमारे कर्मों के बंधनों को तोड़ने का प्रयास कर सकें। छह कार्य आत्मा के बताया गया। संस्कृत का श्लोक है, देवार्चा गुरु शुश्रूषा स्वाध्याय संयमस्तपः। देवार्चा गुरु शुश्रूषा स्वाध्याय संयमस्तप दानम चेती गृहस्थानाम षट कर्माणि दिने दिने। अर्थात आत्मा के छह कार्य भी हमको प्रतिदिन करने चाहिए। शरीर के छह कार्य तो हम प्रतिदिन कर रहे हैं, लेकिन जिनको आगे बढ़ना है, जिनको विकास करना है, जीवन में सफल होना है, कर्मों को काटना है, कर्मों को हल्के करना है, कर्मों को शिथिल करना है, उनको ये छह कार्य प्रतिदिन आत्मा के करने चाहिए। जो आत्मा के कार्य करने में लगे हुए होते हैं, वो कर्मों के कार्य, कर्मों के बंधनों को तोड़ने वाले होते हैं। हमारे साधु मुनिराज, हमारे सतिया जी सतिया जी ये छह कर्म करके और प्रतिदिन जो है वो प्रतिदिन कर्मों को तोड़ने वाले होते हैं। हम भी ये छह कर्म आत्मा के प्रतिदिन कर सकते हैं, क्योंकि शरीर के छह कर्म तो हर किसी को करना पड़ता है, लेकिन आत्मा के छह कर्म वही करता है जिनको कर्मों को तोड़ना होता है। तो पहला है देवार्चा, यानी कि देव की अर्चना डेली करें। देव की अर्चना का मतलब होता है भगवान अरिहंत और सिद्ध की अर्चना करें, उनके प्रार्थना आदि के माध्यम से उनकी पूजा करें, उनकी प्रार्थना करें, उनको गुण को अपनाने का प्रयास करें। इस प्रकार से देव अर्चा होती है। दूसरी होती है गुरु शुश्रूषा, गुरु की सेवा करें। देखिए, अगर गुरु भगवंत हमारे नगर में विराज रहे हैं, हमारे गांव में विराज रहे हैं, तो उन गुरु भगवंतों की सेवा किस प्रकार से की जाती है? गुरु भगवंतों की सेवा उनको ज्ञान दर्शन चारित्र में उनका सहयोग करके की जाती है। गुरु भगवंतों के यहाँ जावें, उनकी सेवा अर्चना करें, उनको गोचरी पानी करावें, उनको ज्ञान ध्यान आदि सीख करके और उनकी सेवा करने का प्रयास करें। तो ऐसी गुरु सेवा होती है। तीसरी होती है स्वाध्याय। प्रतिदिन हमको स्वाध्याय करना चाहिए। स्वाध्याय किसी भी अच्छी पुस्तक का प्रतिदिन स्वाध्याय करना चाहिए, ये आत्मा का कार्य है। देवार्चा, गुरु की सेवा और स्वाध्याय। और चौथा कार्य संयम। प्रतिदिन कुछ ना कुछ संयम का कार्य करना चाहिए, चाहे वह वो संयम किस रूप में हो सकता है। आज मैं जो है, आज केवल मैं एक जोड़ी चप्पल ही पहनूंगी, जो चौदह नियम के माध्यम से संयम की बात की जाती है। आज स्नान का त्याग कर दिया गया जाता है। इस प्रकार से जो संयम के कार्य, आज मैं तीन सीरियल देखती हूँ, आज मैं केवल दो ही सीरियल देखूंगी, एक सीरियल का मैंने संयम कर लिया है। इस प्रकार से ऐसे संयम में के अंतर्गत सामायिक भी आ जाती है, यानी संयम करें या सामायिक करें बात एक ही है। इस प्रकार से संयम के अंतर्गत हम सामायिक आदि भी कर सकते हैं।
और पांचवा है तप, कुछ ना कुछ तपस्या जरूर करें, कुछ ना कुछ तपस्या, चाहे नवकारसी करें, पोरसी करें, या फिर अगर नवकारसी पोरसी भी नहीं होती है तो कम से कम कुछ ना कुछ तपस्या करने का प्रयास करें। तप का मतलब होता है उनोदरी तप कर ले, जैसा कि तप के बारह भेद आप जानते ही हैं। उनोदरी नहीं होती है तो रस परित्याग कर देवे, जैसे एक बीघे का त्याग कर दिया आज। अगर रस परित्याग भी नहीं होता है, प्रतिसल्लीनता कर देवे, इंद्रियों के विषयों का त्याग कर देवे। इस प्रकार से प्रतिदिन तप भी करना जरूरी होता है। और छठा होता है दान, प्रतिदिन कुछ ना कुछ दान भी देना जरूरी है। साधु महाराज तो प्रतिदिन ज्ञान दान देते हैं, उनके यहाँ पैसे की बात नहीं है, लेकिन हमारे यहाँ गृहस्थ में रहते हुए हम तो धन आदि का जो भी दान देते हैं, भले एक रुपये डेली ही दान देवें, लेकिन अगर एक रुपये डेली भी अगर अपन दान दे रहे हैं तो हम हमारे आत्मा का कर्तव्य कर रहे हैं। इस प्रकार से ये छह कर्तव्य आत्मा के बताए गए हैं। ये प्रतिदिन, दिने दिने का मतलब होता है प्रतिदिन, ये छह कर्म प्रतिदिन करने चाहिए। किसको? गृहस्थों को। गृहस्थों को मतलब जो श्रावक हैं उनको। दानम चेती गृहस्था नाम, यानी इस प्रकार से ये छह कार्य कौन कौन से आत्मा के बताए। देव की अर्चना, देव की अर्चना का मतलब अरिहंत सिद्ध की भक्ति, गुरु की सेवा यानी उनके ज्ञान दर्शन चरित्र में सहयोग करना, स्वाध्याय यानी अच्छी पुस्तकों का आगम का, आगम का या अच्छी पुस्तकों का ग्रंथों का स्वाध्याय करना, संयम, संयम में सामायिक आदि आ जाएगा, संवर आदि आ जाएंगे, ऐसे संयम का कुछ ना कुछ कार्य करना, तप, तप यानी नवकारसी पोरसी आदि छोटा सा छोटा कोई भी तप हो उसको प्रतिदिन करना और प्रतिदिन दान देना। ये छह कार्य आत्मा के हमको प्रतिदिन करना चाहिए। शरीर के छह कार्य हम प्रतिदिन करते हैं, हमको आत्मा के भी प्रतिदिन जो छह कार्य हैं प्रतिदिन अगर अपन करेंगे तो हमारे कर्मों के बंधन शिथिल बनेंगे और हम हमारे आगे की स्टेप पे पहुंचेंगे। एक स्टेप से दूसरे स्टेप पे जब भी पहुंचते हैं, जब कदम उठाया जाता है, जब हम ये कदम उठाएंगे, छह प्रकार के कदम अगर अपन उठाएंगे तो अपन एक स्टेप से दूसरी स्टेप की ओर आगे बढ़ पाएंगे, कर्मों के बंधनों को तोड़ने वाले बनेंगे। ठीक है सर, थोड़ा सा अपन बात कर लेते हैं। जैसा कि अपन ने कर्तव्य की बात की, एक्चुअल में धर्म का दूसरा नाम कर्तव्य ही होता है। धर्म का दूसरा नाम क्या होता है? कर्तव्य। मैं मेरा धर्म निभा रहा हूं, मैं मेरा कर्तव्य निभा रहा हूं। यहाँ पर भी हमने केवल गृहस्थ के जो धर्म है वो गृहस्थ के धर्म, आत्मा के धर्म के दो, गृहस्थ के धर्म के दो, कर्तव्य के दो, उनकी बात की है। तीसरा पॉइंट आया था धर्म में इच्छाओं का नियंत्रण। तीसरा पॉइंट इच्छाओं का नियंत्रण, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। हमको कर्मों को तोड़ना है तो हमारी इच्छाओं का नियंत्रण करना बहुत जरूरी है। और जिसके अंदर चाह रहती है, इच्छा रहती है, वो कभी भी सुखी नहीं बन सकता। प्रत्येक जीव को क्या चाहिए? एक ऐसी चीज है जो हर जीव को चाहिए, चाहे कीड़ी हो, चाहे कुंजर हो, चाहे मनुष्य हो, चाहे देवता हो, वो कौन सी चीज है? सुख चाहिए सभी को।
सभी को क्या चाहिए? सुख। और कहते हैं सुख क्या? सुख और शांति के लिए व्यक्ति दिन रात करता रहता है कार्य कि मुझे इतना पैसा मिल जाएगा तो मैं सुखी हो जाऊंगा, अगर मेरे परिवार में पुत्र अनुकूल हो जाएगा तो मैं सुखी हो जाऊंगा, मेरे बेटे की शादी हो जाएगी तो मैं सुख हो, सुखी हो जाऊंगा। इस प्रकार से वो केवल चाहता है सुख शांति की इच्छा रखने वाला प्रत्येक प्राणी। वो क्या कहता है? I want peace, I want peace. Peace यानी शांति होता है ना। वो चाहता है, सब लोग क्या चाहते हैं? I want peace, मैं चाहता हूं शांति। सब लोग शांति चाहते हैं, लेकिन कहते हैं जहां पे आई रहा हुआ है और वांट रहा हुआ है वहां पीस नहीं मिल सकती। आई को हटा दीजिए, वांट को हटा दीजिए, पीस रह जाएगी। अपने भीतर में से आई यानी अहंकार, मैं मैं मैं, आई यानी होता है मैं, मैं यानी अहंकार को निकाल दिया जाएगा और इच्छा को निकाल दिया जाएगा। वांट यानी चाहना, अगर चाहना को निकाल दिया जाएगा तो जीवन में शांति अपने आप बच जाएगी। इसलिए जिसकी इच्छा चली जाती है वो आत्मा के धर्म करने की ओर उन्मुख हो जाता है, कर्मों को काटने की ओर जोर लगाने लग जाता है। इसलिए हमारा तीसरा धर्म का तीसरा पार्ट बताया था। पहला पार्ट पर को पीड़ा नहीं देना, दूसरा कर्तव्य का निर्वहन करना यानी कि सत्कार्य करना, और तीसरा जो कार्य बताया गया है इच्छाओं का नियंत्रण। उसमें इच्छाओं का नियंत्रण के लिए अगर हमको सुख और शांति चाहिए तो हमारा अहंकार नहीं होना चाहिए और हमारी चाहना नहीं होना चाहिए। इच्छाओं का नियंत्रण यानी हमारी चाह बिल्कुल नहीं रहे। एक बार गौतम बुद्ध के पास में प्रवचन सभा चल रही थी। गौतम बुद्ध के पास प्रवचन चल, सभा चल रही थी और उनका एक प्रमुख शिष्य जो आनंद था, गौतम बुद्ध का प्रमुख शिष्य आनंद था, पास में बैठा हुआ था। सामने बड़े बड़े राजा, सेठ, महामंत्री और आधे बड़े बड़े श्रीमंत लोग बैठे हुए थे प्रवचन सुनने के लिए। आनंद ने चुपके से कान में पूछ लिया कि महाराज, इन सब लोगों में आपको सबसे सुखी कौन नजर आता है? इन सारे जो सभा बैठी हुई है सामने, इसमें सबसे ज्यादा सुखी कौन नजर आता है? और जो गौतम बुद्ध थे उन्होंने कहा, आनंद जो पीछे ही पीछे फटे हाल, बिना जो जिसके फटे टूटे कपड़े हैं और वो बैठा है जो भिखारी जैसा लग रहा है, वो व्यक्ति क्या है? वो व्यक्ति सबसे सुखी है इनमें। आनंद आश्चर्यचकित रह गया। राजा बैठे हुए हैं, श्रीमंत बैठे हुए हैं, सेठ बैठे हुए हैं, मंत्री बैठे हुए हैं, ऐसे बड़े बड़े महापुरुष बैठे हुए हैं, बड़े बड़े गृहस्थ जो हैं जिनके पास किसी प्रकार की कोई कमी नहीं है, वो बैठे हुए हैं, लेकिन सबसे ज्यादा सुखी किसको बता रहे हैं? वो पीछे पीछे जो फटे हाल बैठा हुआ है, कपड़ों के कोई भरोसा नहीं है, उसके कपड़ों का कोई पता पता नहीं है, केवल मस्ती में बैठा हुआ है और गौतम बुद्ध के प्रवचन सुन रहा है, उसको सबसे ज्यादा सुखी बताया। फिर आनंद आश्चर्यचकित हो गया। लेकिन फिर देखिए, उस एक केवल गौतम बुद्ध ने जवाब ही नहीं दिया, उसको प्रैक्टिकल करके समझाया। राजा को अपने पास बुलाया गौतम बुद्ध ने और राजा से कहा कि राजन, तुझे क्या चाहिए?
अब राजा तो बहुत खुश हो गया। गौतम बुद्ध जिसको कि भगवान मानते हैं राजा, अगर वो खुद कहे कि तुझे क्या चाहिए, तो राजा ने सोचा महाराज आज तो आप प्रसन्न हो गए, आपकी बहुत कृपा, मेरे पास सब कुछ है, किसी प्रकार की कोई कमी नहीं है, पर मेरे राज्य की सीमा अगर थोड़ी थोड़ी और बढ़ जावे तो मेरे को थोड़ी सुख प्राप्त हो जावे, थोड़ा मैं शांति प्राप्त कर लूं कि हाँ मेरा राज्य जो है केवल इतनी सी सीमा में है, इसकी सीमा और बढ़ जावे तो बहुत अच्छा रहे। तो बस उसको वापस भेज दिया। फिर बुलाया मंत्री को, मंत्री को बुलाया, मंत्री जी आपको क्या चाहिए? मंत्री जी भी खुश हो गए, आज तो गौतम बुद्ध ने बुलाया है और देखिए जिनको भगवान मानते हैं वो खुद कह रहे हैं कि आपको क्या चाहिए, आज तो मन की मुराद मांग लूं। और उन्होंने कहा कि महाराज ये राजन जो है मेरी बराबर वेतन बराबर नहीं देता ये राजा, इस कारण से मेरे यहाँ तो सोने की असर असरफियां जो है वो सोने की असरफियों की बारिश हो जावे एक बार। मंत्री ने भी मांग लिया। सेठ को बुलाया, सेठ ने भी यही कहा कि मुझे बहुत सारा जो है लगान देना पड़ता है, कर देना पड़ता है, टैक्स देना पड़ता है, अगर ये टैक्स से छुटकारा हो जावे और मेरी कमाई जो डबल हो जाएगी, अगर ऐसा हो जाएगा तो मुझे क्या है थोड़ा सुख प्राप्त हो जाएगा। इस प्रकार से गौतम बुद्ध ने प्रत्येक बड़े बड़े व्यक्तियों को बुला करके पूछा कि आपको क्या चाहिए। सबने यही कहा, किसी को कुछ चाहिए, किसी को कुछ चाहिए, किसी को कुछ चाहिए। लास्ट में जाकर के उस फटे हाल व्यक्ति को बुलाया जो पीछे पीछे बैठा हुआ था, जिसके लिए गौतम बुद्ध ने कहा था कि ये सबसे सुखी व्यक्ति है। उसको बुलाया कि भाई तुझे क्या चाहिए? उसका जवाब था कि भगवान मेरे अंदर जो चाह है बस वो चाह मिट जाए, मुझे बस यही चाहिए। मेरे अंदर जो चाह है वो चाह मिट जाए, बस मुझे यही चाहिए और मुझे कुछ नहीं चाहिए। इतना सुंदर जवाब दिया। और इसीलिए गौतम बुद्ध ने कहा, चाह गई चिंता मिटी मनवा बेपरवाह, जिसको कुछ नहीं चाहिए वो शाहों के शाह। शाहों के शाह यानी सबसे बड़ा बादशाह सुखी वही है जिसको कुछ भी नहीं चाहिए। उसने कहा मुझे कुछ नहीं चाहिए, मेरे अंदर जो चाहिए की भावना रहती है, जो चाह की भावना रहती है, उसको ही मिटा दीजिए। क्या कहा उन्होंने? चाह गई चिंता मिटी मनवा बेपरवाह। जब चाह चली जाती है, इच्छा खत्म हो जाती है, तो चिंता मिट जाती है और मन बिल्कुल बेपरवाह हो जाता है। चाह गई चिंता मिटी मनवा बेपरवाह, और जिसको कुछ को जिसको कुछ नहीं चाहिए वो शाहों के शाह, वही राजाओं के राजा हैं जिसको कुछ नहीं चाहिए। इस प्रकार से जिसको कुछ नहीं चाहिए, तो धर्म का तीसरा तत्व बताया है, इच्छाओं पर नियंत्रण, जो चाह पे नियंत्रण कर लेता है, जिसको कुछ नहीं चाहिए वो कर्मों को काटने वाला बन करके वो इस संसार में भी सुखी होता है और परलोक में भी जाकर के सुखी होता है, या तो सिद्ध बन जाता है, अगर सिद्ध भी नहीं बनता तो देवगति को प्राप्त करके सुखी होता है। वो दोहा आप लिख लीजिए, मेरे पास चैट बॉक्स में आया कि दोहा लिखा दीजिए, तो दोहा लिखा देता हूं। चाह गई चिंता मिटी, चाह गई चिंता मिटी।
मनवा बेपरवाह, जिसको कुछ नहीं चाहिए वह शाहों का शाह। शाहों का शाह का मतलब राजाओं का भी राजा, यानी वो सबसे सुखी वही है। तो आज के दिन कर्मों को काटने के लिए हमने कर्तव्य की बात करी, हम आत्मा के कर्तव्यों का पालन करें, इच्छाओं का नियंत्रण करें, हम चाह को मिटावें। हमारी अगर वांट खत्म हो जाएगी, आई खत्म हो जाएगा, तो हमारे जीवन में पीस अपने आप बच जाएगी। इस चाह के बारे में हम कल भी चिंतन करेंगे थोड़ा सा। आज हमने आत्मा के छह कर्तव्य जाने, उन छह कर्तव्य को हम प्रतिदिन करें। शरीर के छह कार्य हम प्रतिदिन करते हैं और आत्मा के छह कार्य भी प्रतिदिन करने का प्रयास करें और इच्छाओं को छोड़ने का प्रयास करें। इच्छाओं को छोड़ने के बारे में हम आगे भी बात करेंगे। देखिए, जब इच्छाओं पे नियंत्रण होता है तो जीव किस पे आता है? श्रावक व्रतों में आता है। जब इच्छाओं पे नियंत्रण होता है, इच्छाओं का संकोचन होता है, तो श्रावक व्रतों में आता है। और श्रावक व्रत जो बारह व्रत बताए गए हैं उनको जानना अति आवश्यक है। उन जो, जो बारह व्रतों का जो विवेचन है वो हमारी इच्छाओं पर ही विवेच, इच्छाओं का ही नियंत्रण है। हमारी जो आवश्यकता है उस आवश्यकता में किस प्रकार जीवन चलाया जाता है, इसका पूरा विवेचन श्रावक के बारह व्रतों में बताया जाता है। इसलिए प्रत्येक व्यक्ति को श्रावक के बारह व्रतों की जानकारी होना जरूरी है। श्रावक के बारह व्रत जो हैं वो हमको जो पहाड़ जैसा पाप है उस पाप को राई जैसे पाप में जाकर के संकुचित कर देता है। हम बाहर से आने वाले जो कर्म जो हैं, जो कि बिल-, बिल्कुल अनर्थ के कारण से आ रहे हैं, निरर्थक रूप से आ रहे हैं, उन पापों को हम सीमा कर देते हैं, बांध देते हैं। इसलिए प्रत्येक जो व्यक्ति है जो क्लास लेता है, जो जैन धर्म में श्रद्धा रखता है, उस व्यक्ति को श्रावक के व्रतों को जानना जरूरी है। इस बात का ध्यान रख लें। इसलिए हम कर्मों को जाने, कर्मों को तोड़ने का प्रयास करें, तो कर्मों को तोड़ने के लिए इच्छाओं का नियंत्रण करना होता है और इच्छाओं का नियंत्रण करने के लिए श्रावक के बारह व्रतों में हमको आना होता है। तो श्रावक के बारह व्रतों का भी चिंतन आप जरूर करें, उसका भी आप लक्ष्य हमेशा बना करके रखें। अब हमारा थोकड़ा चल रहा है कर्म प्रकृति। आगे हम चाह को मिटाने की बातें और भी करेंगे, लेकिन हमको थोकड़ा भी हमको पूरा करना है, क्योंकि शुक्रवार को अपनी अंतिम क्लास रहेगी। ये मान लीजिए इसके बाद में आज के बाद दो क्लास हो रहे और हमारा थोकड़ा भी बचा हुआ है, उस थोकड़े को भी पूरा करने का प्रयास करते हैं। तो देखिए गोत्र कर्म स्टार्ट होगा। गोत्र कर्म जो होता है वो दो प्रकार की प्रकृतियां होती है, उच्च गोत्र और नीच गोत्र। वैसे तो इसके बारे में अपन ने जब गोत्र कर्म का स्वरूप बताया था, जब बताई दिया था, जिस कारण से उच्च कुल प्राप्त होवे, उच्च कुल प्राप्त होवे वे द्रव्य गोत्र कहलाता है, और ऊंचे संस्कार प्राप्त हुए ये भाव गोत्र कहलाता है। ध्यान रखना, गोत्र कर्म का उदय दो प्रकार से आता है। अगर द्रव्य के रूप में अच्छा कुल प्राप्त कर लिया, जैसे जैन कुल प्राप्त कर लिया, क्षत्रिय कुल प्राप्त कर लिया, ये तो उच्च गोत्र जो है द्रव्य गोत्र की प्राप्ति होती है। और जिसके कारण से, जिस कर्म के उदय के कारण से निम्न कुल में पैदा होना पड़ता है, वो नीच गोत्र का उदय कहलाता है। लेकिन नीच गोत्र में भी अगर उत्पन्न होकर के और मनुष्य अगर संस्कार ऊंचे रखता है तो उसको उच्च गोत्र का उदय भी हो जाता है। वैसे उच्च गोत्र में रहते हुए अगर उसके संस्कार निम्न कोटि के हैं, उसके संस्कार निम्न कोटि के उदय में आ रहे हैं, तो वो नीच गोत्र, ठीक है सर। तो नीच गोत्र कैसे, किस प्रकार से नीच गोत्र उच्च गोत्र की बात की जा रही है, तो बीच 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 में प्रश्न आ जाते हैं, इस कारण से उसको देख देख रहा था। तो उच्च गोत्र का मतलब एक तो ध्यान रखना, गोत्र कर्म द्रव्य और भाव की अपेक्षा से होते हैं। द्रव्य का मतलब तो होता है कुल अपेक्षा से, जाति अपेक्षा से, और भाव का मतलब होता है संस्कार की अपेक्षा से। तो इस प्रकार से नीच गोत्र उच्च गोत्र की जानकारी हमको करनी चाहिए। गोत्र कर्म जो है हमको क्या कहता है कि भाई जो गोत्र कर्म जो है वो गोत्र कर्म हम नीच गोत्र को छोड़ करके उच्च गोत्र में अगर हम पैदा हुए हैं तो उच्च गोत्र का गौरव रखें, गौरव रखें, उच्च गोत्र पर घमंड नहीं करें, घमंड नहीं करें, उच्च गोत्र के जो नियम उपनियम है उनको हम पालन करें। आज हम कई बार यूं ही बोल देते हैं कि देखिए जैन जो है वो रात्रि में भोजन नहीं करते हैं, तो जैन रात्रि में भोजन नहीं करते हैं, जमीकंद का प्रयोग नहीं करते हैं, ये जैनों के नियम उपनियम जब ही कहलाएंगे जब इनका हम पालन करेंगे, वरना तो आने वाली पीढ़ी जो है वो पश्चिम की ओर जा रही है, पश्चिम की ओर भाग रही है, अब पश्चिम की ओर पश्चिमी सभ्यता को अपनाती जा रही है, वो रात्रि भोजन में पाप ही नहीं स्वीकार करती तो त्याग करने की तो बात बहुत दूर की हो जाएगी। लेकिन ध्यान रखना, जो पश्चिम सभ्यता का अनुकरण कर रहे हैं, पश्चिम में जाकर तो सूरज भी डूब जाता है, कहीं ऐसा नहीं हो जाए कि हम भी इन पश्चिमी सभ्यताओं को अपना करके हम हमारे आत्मा को डुबोदे में, पतन में लेकर के चले जावें, ऐसा प्रयास नहीं होना चाहिए। हम पश्चिमी सभ्यता से जो गुण होवें उन गुणों को ही अपनावें, उनके दोषों को स्वीकार नहीं करें। हमारे संस्कारों का ध्यान रखें, तो संस्कारों का ध्यान रखेंगे तो उच्च गोत्र का उदय जो हमने प्राप्त किया है उसको अपने सुरक्षित रख पाएंगे और अगले भव में भी हम उच्च गोत्र को प्राप्त कर पाएंगे। और अगर हमने हमारे संस्कारों को सुरक्षित नहीं रखा है तो हम संस्कारों को सुरक्षित नहीं रखेंगे तो अगले भव में नीच गोत्र को प्राप्त हो जाएंगे। और नीच गोत्र में वहां पे ऐसे साधन नहीं मिलते कि हम कर्मों को काट सके। कर्मों को काटने की तो दूर की बात है, कर्मों को समझने का भी मालूम नहीं पड़ता, अज्ञान दशा रहती है और मिथ्यात्व की अवस्था रहती है नीच कुल में आदि अधिकांश रूप से, तो वहां पर तो अपन अपनी न तो हे गे उपाधि की बुद्धि का उपयोग कर पाते हैं और ना ही अज्ञान के वशीभूत होकर के हम जान पाते हैं कि हम पाप कर रहे हैं या पुण्य कर रहे हैं। इस कारण से आज जो मौका मिला है, आज जो उच्च कुल मिला, उच्च कुल की प्राप्ति हुई है, इस उच्च कुल की, उच्च कुल की प्राप्ति का सार्थक उपयोग करके और हम उच्च कुल को आगे भी जाकर के उच्च कुल की प्राप्ति करने कर करके और हमारा जीवन सार्थक कर सकते हैं। तो ऐसा गोत्र कर्म होता है। उच्च गोत्र यानी उच्च गोत्र के उदय से तो ऊंचा कुल मिलता है, ऊंचे संस्कार मिलते हैं, और नीच कुल का, नीच गोत्र का अगर उदय होता है तो नीचा कुल और नीचे संस्कार मिलते हैं। ये गोत्र कर्म की दो प्रकृतियां होती है। अब अंतिम कर्म जो है अंतराय कर्म की पांच प्रकृतियों का अपन ध्यान में ले लेते हैं। अंतराय कर्म, अंतराय कर्म की पांच प्रकृतियां हैं। पहली प्रकृति है दानांतराय। ध्यान में ले लीजिए, दान प्लस अंतराय ये प्रकृति है। दान किसको कहते हैं वो पहले ध्यान में ले लें। स्व उपकार के लिए या परोपकार के लिए जो किसी को कुछ दिया जाता है वो कहलाता है दान। धन आदि कोई भी पदार्थ जो स्व उपकार एवं परोपकार के लिए किसी को कुछ दिया जाता है वो कहलाता है दान। यानी कि आपने इसकी परिभाषा अगर आप करोगे तो अनुग्रहार्थम यानी अनुग्रह के लिए, दूसरे के अनुग्रह यानी दूसरे के ऊपर कृपा दृष्टि बरसाने के लिए जो जो स्व वस्तु का जो त्याग किया जाता है उसको कहते हैं दान। तो उस दान पर जो अंतराय आ जाती है उसको कहते हैं दानांतराय कर्म। दानांतराय कर्म क्या आ जाती है? उस दान पर अंतराय आ जाती है उसको कहते हैं दानांतराय कर्म। कैसा होता है दानांतराय कर्म? दानांतराय कर्म ऐसा होता है कि अंदर से उसके दान देने की भावना ही नहीं बनती है, अंदर से उसके भावना ही दान देने की नहीं आती है। घर पे साधु जी महाराज गोचरी लेने के लिए भी आ जावे तो कमरे से दूसरे कमरे से उठ करके इस कमरे में आने की इच्छा भी नहीं करती है। ऐसा होता है दानांतराय कर्म। और कई लोगों के आपने एग्जाम्पल सुना होगा, सैनिक की एक दासी थी कपिला दासी, कहानी अगर सुनी होगी तो सैनिक की एक दासी थी कपिला दासी। भगवान महावीर ने कहा अगर कपिला दासी से तू दान दिलवा देवे साधु को तो तेरे नरक के बंधन टूट जाएंगे। क्या कहा भगवान महावीर ने कि तेरी जो कपिला दासी है वो बहुत ज्यादा मिथ्यात्व से ग्रसित है, वो बिल्कुल भी साधु संतों पे श्रद्धा नहीं करती है। अगर वो साधु संतों को दान दे देवे, अगर साधु संतों को सुपात्र दान कर देवे तो सुपात्र दान कर दे तो वो तेरे जो नरक के बंधन है वो टूट जाएंगे। लेकिन भगवान महावीर को तो मालूम था ऐसा कोई होगा नहीं, लेकिन सैनिक महाराज गए और कपिला जो कपिला जो थी वो तो दासी थी, लेकिन दासी से कह दिया भाई दासी तुझे क्या करना है, साधु संतों को आहार बहराना है। अब वो आहार जो है उसकी बहराने की इच्छा ही नहीं, दान देने की बिल्कुल भी इच्छा नहीं, क्योंकि उसके दानांतराय कर्म बहुत जबरदस्त उदय में था। वो दानांतराय कर्म इतना जबरदस्त उदय में था, उसके एक परसेंट भी भाव नहीं बने। और दूसरे जब राजा की आज्ञा हो गई तब भी उसने दूसरा उपाय लगाया, आंखें बंद कर ली और जबरदस्ती उसके हाथ को पकड़ करके, और दो जो राजा के पुरुष थे, राजा के जो सैनिक थे, उन्होंने साधु जी को गोचरी बहरा दी। तो वो उस बहराते हुए भी क्या कहती है कि राजा के दबाव के कारण से मैं गोचरी नहीं बहरा रही हूँ, ये चमचा जो है, ये चम्मच जिससे मैं रख रही हूँ, ये चमचा बहरा रहा है, मेरा इसमें बिल्कुल भी एक परसेंट भी भावना नहीं है।
इस प्रकार से कपिला दासी जो कभी भी दान नहीं दे सकी, क्यों नहीं दे सकी? क्योंकि दानांतराय कर्म का उदय होता है। और कई बार जो हम भी देख लेते हैं, हमारी भावना होते हुए भी, उसकी तो भावना ही नहीं थी, कपिला दासी की तो भावना ही नहीं थी, लेकिन हमारी भावना होते हुए भी कई बार हम दान की, दान को नहीं बहरा पाते हैं, असूसता हो जाता है घर, तो वो जो होता है वो दानांतराय कर्म के कारण से होता है। इसलिए हमको हमारे दानांतराय कर्म को तोड़ करके और अनंत दान जो है, हमारे दान देने की प्रवृत्ति को बढ़ाना है, ये दानांतराय कर्म की प्रकृति होती है। दूसरी प्रकृति होती है लाभांतराय। लाभांतराय, लाभ किसको कहते हैं? किसी भी वस्तु या पदार्थ की जो प्राप्ति होती है उसको कहते हैं लाभ। तो जिस द्रव्य वस्तु आदि की जो प्राप्ति होती है उसको कहते हैं लाभ, लेकिन उसमें जब अंतराय पड़ जाती है, उसमें बाधा पड़ जाती है, तो उसको कहते हैं लाभांतराय कर्म। अब देखिए लाभांतराय कर्म क्या है? लाभांतराय कर्म कहलाता है जिससे कि अपने को कोई वस्तु जो प्राप्त होने वाली है वो वस्तु प्राप्त नहीं हो पाती है, उसके जो अंतराय पड़ जाती है उसको कहते हैं लाभांतराय कर्म। अब जैसे एग्जाम्पल के रूप में कई बार आपने देखा होगा कि कोई जो ऐसा ऑर्डर अपने को बिजनेस में मिलने ही वाला है, उसकी सारी फॉर्मेलिटीज पूरी हो चुकी है, लेकिन एंड टाइम पे क्या होता है, वो एंड टाइम पे ऐसी स्थिति आती है कि वो अपना जो ऑर्डर है वो हमारे लिए कैंसिल हो जाता है। इस प्रकार से कई बार ऐसा हो जाता है कि जो है ऑर्डर मिलते मिलते भी उसमें बाधा पड़ जाती है, लाभ जो प्राप्त होने वाला था वो लाभ प्राप्त नहीं हो पाता है। ये तो सामान्य व्यवहार का एग्जाम्पल है। साधु संन्यासी जो गोचरी लेने के लिए जाते हैं, वहां पर घर असूस्ता हो जाता है, तो उनको आहार गोचरी का जो लाभ प्राप्त होने वाला था, जो उनको मिलने वाले थे पदार्थ द्रव्य, उनका उनके अंतराय रहती है। तो कई बार ऐसे साधु संन्यासी भी रहते हैं जिनके लाभांतराय का इतना जबरदस्त उदय होता है कि उनको गोचरी भी नहीं मिल पाती है। इसलिए जो गोचरी सावक को नहीं मिल, जो साधु को गोचरी नहीं मिलती है, इसमें केवल हमारे ही कर्मों का उदय नहीं होता, इसमें उनके कर्मों का भी उदय होता है। हमारे तो दानांतराय कर्म का उदय होता है, जिसके कारण से हम दान नहीं बहरा पाते, उनके लाभांतराय कर्म का उदय होता है, इसके कारण से वो लाभ प्राप्त नहीं कर पाते। आपने सुना होगा दंडन मुनि की कहानी। दंडन मुनि की कहानी जो श्री कृष्ण का बेटा था, और जब गोचरी के उनके उन्होंने ऐसा लाभांतराय कर्म बांधा हुआ था कि उनको गोचरी पानी मिलती ही नहीं थी, और अगर मिलती तो असूस्ती मिलती, और असूस्ती ले नहीं सकते। तो उनके लिए ये था कि जो भी लोग थे उनके एक पचखान था, उनके एक पचखान था कि जो भी आपको गोचरी मिले जो भी आपको गोचरी मिले वो आपके निमित्त की मिले तो ही आप लेना। यानी कि जैसे दंडन मुनि है, वो दंडन मुनि जो है वो श्री कृष्ण के पुत्र थे, तो पुत्र या भाई दोनों में से एक थे, मुझे ध्यान में एक्चुअल में याद नहीं आ रहा, या तो पुत्र थे या भाई थे। तो दंडन मुनि जो थे श्री कृष्ण महाराज के या तो पुत्र थे या भाई थे, वो जब गोचरी लेने के लिए जाते थे तो गोचरी लेने के लिए जाते तो भगवान से उन्होंने ये पचखान ले रखा था कि अगर मेरे नेसाई की या मेरे जो लब्धि की अगर गोचरी प्राप्त होगी तो लोचरी जो लब्धि प्राप्त, लब्धि की जो मेरे निमित्त से जो प्राप्त होगी, यानी मेरी जो साधना से जो प्राप्त होगी वही मैं आहार ग्रहण करूंगा। अब कहीं पर भी जाते वहां पे द्वारिका नगरी में, तो वहां पर सब लोग कहते हैं अच्छा श्री कृष्ण के भाई हैं इसको गोचरी बहरा दो, श्री कृष्ण के पुत्र हैं इनको गोचरी बहरा दो। इस प्रकार से श्री कृष्ण का पुत्र समझ करके सब लोग उनको गोचरी बनाने को तैयार हो जाते, जबकि उनके नियम क्या था, जब मेरे, मेरी लब्धि का आहार मुझे मिलेगा तो ही मैं लेऊंगा, जब मेरी लब्धि का आहार मिलेगा। वो तो श्री कृष्ण के भाई होने के कारण से उनको बहरा रहे थे, कोई भी दंडन मुनि को बहराना नहीं चाहता था, केवल श्री कृष्ण के भाई होने की वजह से, क्योंकि श्री कृष्ण वहां के राजा थे, इसलिए उनको छह महीने तक गोचरी नहीं मिली। श्री कृष्ण महाराज के भाई दीक्षा लेने के बाद ऐसा उनका लाभांतराय नामकरण, लाभांतराय का कर्म का उदय कि उनको श्री कृष्ण के पुत्र होने के बावजूद छह महीने तक उनको आहार नहीं मिला खुद की लब्धि का। श्री कृष्ण की लब्धि का तो मिल रहा था, श्री कृष्ण के निमित्त से तो लोग दे रहे थे, लेकिन खुद की लब्धि का आहार नहीं मिला। ऐसा लाभांतराय कर्म का उदय उनको था। ठीक है सर, तो ये लाभांतराय कर्म का उदय महाराज को, साधु सन्यासी को भी हो सकता है, हमको भी हो सकता है। कई बार हमारी स्थिति होती है, जो शेयर मार्केट में काम करते हैं ना, उनको कई बार मालूम होता है, उनकी हमेशा एक ही शिकायत होती है ज्यादातर शेयर मार्केट में काम करने वालों की, कि हमने शेयर बेचा तो उसकी रेट बढ़ जाती है, यानी कि हमारे लाभांतराय कर्म का उदय था, इस कारण से हम शेयर अगर बेच देते हैं, हमने 200 में बेच दिया तो दूसरे दिन वो 300 हो जाता है, और अगर हमने खरीद लिया 200 में तो दूसरे दिन वो 150 हो जाता है। ये इस प्रकार से जिनके लाभांतराय कर्म के उदय होता है वो जो है वो लाभांतराय कर्म का लाभ प्राप्त नहीं कर पाते हैं, चाहे किसी द्रव्य का हो, चाहे किसी वस्तु का हो, चाहे किसी ज्ञान का हो, किसी भी प्रकार का वो लाभ प्राप्त नहीं कर सकते हैं। इस प्रकार से लाभांतराय कर्म होता है। इसमें एक और एग्जाम्पल अपन ले सकते हैं भगवान ऋषभ देव का। भगवान ऋषभ देव को 13 महीने तक आहार नहीं मिला था, 13 महीने 10 दिन तक उनको आहार नहीं मिला भगवान ऋषभ देव को, वो उनके लाभांतराय कर्म का उदय था। ठीक है, पूर्व की कहानी आपको याद में 12 घड़ी तक बेलों को बांध दिया था, इस कारण से उनको 13 महीने तक बारह, बारह घड़ी तक बेंदों को, हाँ तो बारह महीने या तेरह महीने शायद, बारह महीने या तेरह महीने है, कोई जो भी है, यानी कि लगभग बारह महीने या तेरह महीने जो भी है, तो बारह महीने तक उनको आहार नहीं मिला। किनको? ऋषभ देव भगवान, जो कि इस युग के प्रथम तीर्थंकर, सारे संसार को सारी कलाएं सिखाने वाले, लेकिन उनको भी आहार नहीं मिला। क्यों बारह महीने तक? क्योंकि उन्होंने लाभांतराय कर्म बांधा हुआ था। सबके सब लोग बोलते थे कि राजा है, राजा है, सब लोग बहराने की कोशिश करते, लेकिन सब लोगों को जानकारी नहीं थी ये साधु सन्यासी बन गए, ये सचित ग्रहण नहीं करते, सचित नहीं लेते, इस कारण से सब असूस्ती असूस्ती चीज ही बहराते थे। इस कारण से तेरह महीने, तेरह महीने तक उनको आहार का दाना भी नहीं मिला। ऐसे ये लाभांतराय कर्म जो होता है ये हमको बहुत अटकाने वाला होता है। तो इस प्रकार से ये लाभांतराय कर्म कहलाता है। अब दो कर्म आते हैं, वो एक जैसे होते हैं लगभग लगभग। तीसरा होता है भोगांतराय और चौथा होता है उपभोगांतराय। जो एक बार वस्तु भोगी जाती है उसको भोग कहते हैं। जैसे खाना खाया जाता है, फल फ्रूट खाए जाते हैं, वो एक बार खाए जाते हैं, उसके बाद उनका पर्याय परिवर्तित हो जाती है, वो लघु शंका दीर्घ शंका के रूप में निकल जाते हैं। उनको उन, उनको ऐसी, ऐसी चीजों को भोगने में जो अंतराय पड़ती है उसको भोगांतराय कहते हैं। और बार बार भोगने वाली चीज कौन सी होती है? जैसे बेड होता है, बिस्तर होता है, कपड़े आदि होते हैं, या और ऐसी चीजें जिनको बार बार अपन भोगते हैं। जैसे घड़ी है, घड़ी को डेली पहनना पड़ता है, मोबाइल है वो भी उपभोग की चीज है, वो भी बार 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 आपको यूज करनी पड़ती है। तो जो चीजें एक बार भोगी जाती है उनको भोग कहते हैं, और जो वस्तुएं बार बार भोगी जाती है उनको उपभोग कहते हैं। ऐसी वस्तुओं को भोगने में जो अंतराय पड़ता है, चाहे एक बार भोगने वाली वस्तुएं चाहे बार बार भोगने वाली वस्तुएं, इन दोनों वस्तुओं को भोगने के जो अंतराय पड़ जाती है, जो बाधा पड़ जाती है, उनको कहते हैं भोगांतराय और उपभोगांतराय। इस प्रकार से कई बार हम देखते हैं कि हमारी सब कुछ चीजें अनुकूल होते हुए भी और खाने में बाधा पड़ जाती है। जैसे एग्जाम्पल, जैसे ही खाना खाने लगते हैं और बाहर से घंटी बज जाती है और कोई दोस्त आ गया, उसके कारण से आधे घंटे तक हम उससे बातचीत करने लग गए या और कोई कार्य करने लग गए, इस कारण से हमारे खाने में बाधा पड़ जाती है। कई बार ऐसी स्थितियां आपने देखी होगी कि कोई जो है, कोई कपड़े की चीज है, कपड़े बार बार भोगने वाली चीज जो कपड़ा है वो कपड़े को पहनने के लिए निकालते हैं और देखते हैं कि उस जो कपड़े की पहनने की इच्छा है वो कपड़ा निकालते हैं और उस कपड़े पर प्रेस ही नहीं हो रही है या कोई भी वो व्यवस्थित रूप से नहीं है या धुला हुआ नहीं है, इस कारण से उसमें भी अंतराय पड़ जाती है। तो जो प्रतिदिन भोगने की वस्तुएं हैं, जो एक बार भोगी जाती है वो वस्तुएं, और जो बार बार भोगी जाती है वो वस्तुएं, इन दोनों को भोगने में जो बाधा पड़ जाती है ये कहलाता है भोगांतराय कर्म और उपभोगांतराय कर्म। ऐसे कई एग्जाम्पल आपको अपने घर परिवार में मिल जाएंगे।
आपने नाम सुना होगा मम्मन सेठ का, जो पहले भी मैंने एक दिन लिया था। मम्मन सेठ धन संचियो संचियो छप्पन करोड़, न खायो न खर्चियो और मुंह माथो फोड़, नरक में गया न तो खाया और न खर्चा। जैसे वो, वो खेत में खड़ा खड़ा हुआ अड़वा जो होता है वो मनुष्य की आकृति बना दी जाती है, न तो वो खुद गेहूं आदि को जो अनाज को खाता है, न वो पक्षियों को खाने देता है। बस वो की वो स्थिति हो जाती है जिसके भोगांतराय उपभोगांतराय का उदय हो जाता है, वो वस्तुओं को भोग नहीं पाता है, चाहे वो एक बार भोगने की चीज हो चाहे बार बार भोगने की चीज हो। आप देखिए, जब व्यक्ति गरीब होता है, कई बार ऐसी स्थितियां बन जाती है, जब व्यक्ति गरीब होता है तो उसको ड्राई फ्रूट खाने की, उसकी ड्राई फ्रूट खाने की उसके पास पैसे नहीं होते हैं, लेकिन जब पैसे वाला हो जाता है तो उसके उस ड्राई फ्रूट जो है उसको खाने की डॉक्टर मना कर देते हैं। या ड्राई फ्रूट ले लो या कोई भी रसगुल्ला ले लो, मीठी चीज ले लो, तो वैसे ही ध्यान में ले लीजिए। तो जैसे ही हम ध्यान में ले लें कि जैसे ही भोगांतराय उपभोगांतराय का उदय होता है, तो भोगांतराय उपभोगांतराय का उदय हमको वस्तुओं के भोग में बाधा उत्पन्न कर देता है। जैसे मम्मन सेठ जो था उसके पास किसी प्रकार की कोई कमी नहीं थी, उन उसके पास तो छप्पन करोड़ सोनैया का जो बेल बना करके तैयार कर रखा था, लेकिन खाने की इच्छा उसकी नहीं थी, न भोगने की इच्छा थी। वो तो केवल दूसरा बेल बनाने की तैयारी करते करते ही, जोड़ते जोड़ते ही और दम तोड़ गया। बोलते हैं ना, दौड़ते ही दौड़ते दम तोड़ गया। वो तो केवल भागता ही रहा, भागता रहा, इकट्ठा करता ही रहा, इकट्ठा इकट्ठा ही करता रहा। वैसे ही इस प्रकार से जो व्यक्ति भोग और उपभोग नहीं कर पाते हैं, होते हुए भी नहीं कर पाते, इसका मतलब उनको भोगांतराय और उपभोगांतराय कर्म का उदय चल रहा है। आपने कविता भी सुनी होगी, जन्म से लेकर मरण तक दौड़ता है आदमी, जन्म से लेके मरण तक दौड़ता है आदमी, दौड़ते ही दौड़ते दम तोड़ता है आदमी। जन्म से लेकर के मरण तक दौड़ता है आदमी और दौड़ते ही दौड़ते दम तोड़ता है आदमी। आंख गीली होठ हंसते और दिल में हो लिया, ये तीन मौसम जिंदगी में जोड़ता है आदमी और दौड़ते ही दौड़ते दम तोड़ता है आदमी। आंख गीली, कभी तो दुख होता है, कभी होठ हंसते, कभी सुख हो जाता है, कभी दिल में हो लिया यानी कभी उसको प्रसन्नता मिल जाती है। इस प्रकार से केवल तीन मौसम ही वो जिंदगी में जोड़ता है, या तो सुख मिलता है या दुख मिलता है या नॉर्मल स्थिति रहती है बस। तो जन्म से लेकर मरण तक दौड़ता है आदमी, आंख गीली होठ हंसते और दिल में हो लिया, तीन मौसम जिंदगी में जोड़ता है आदमी और दौड़ते ही दौड़ते दम तोड़ता है आदमी। इसलिए वो केवल आदमी की आज दौड़ कैसी रही हुई है, एक रोटी दो लंगोटी।
एक रोटी दो लंगोटी, या ये बोल दो दो रोटी एक लंगोटी चार गज छोटी जमीन। एक रोटी दो लंगोटी चार गज छोटी जमीन, जिंदगी में जोड़ता है आदमी और दौड़ते ही दौड़ते दम तोड़ता है आदमी। आप देखते ही है, एक रोटी दो लंगोटी और तीन गज, इन्होंने बोला तीन गज कच्ची जमीन, क्योंकि जब जब जलाया जाता है ना व्यक्ति को या गाड़ा जाता है तो छोटी सी जमीन ही होती है तीन गज की, तीन गज की चार गज की जमीन होती है, बस इतनी सी ही जो होती है उतना ही उसके जीवन में जिंदगी में वही उसके जमीन काम आती है, बाकी कितनी भी जमीन इकट्ठी कर लो कुछ काम नहीं आती है। एक रोटी दो लंगोटी तीन गज कच्ची जमीन जिंदगी में जोड़ता है आदमी और दौड़ते ही दौड़ते दम तोड़ता है आदमी। जन्म से लेकर के मरण तक दौड़ता है आदमी और दौड़ते ही दौड़ते दम तोड़ता है आदमी। क्योंकि जो दौड़ते दौड़ते रहता है वो सात पीढ़ी के पैसा इकट्ठा करने के बाद भी महाराज के पास जाके कहता है महाराज मैं तो बहुत दुखी हूँ। क्यों भाई क्यों दुखी है? कि महाराज मेरे पास सात पीढ़ी को खिलाने के लिए तो पैसा है, पर अभी तक मैंने आठवीं पीढ़ी का कोई इंतजाम नहीं किया, इस कारण से मैं दुखी हूँ। बस तो ध्यान रख लेना, ये भोगांतराय और उपभोगांतराय कितना भी पैसा हो जावे लेकिन पैसा तो हो जाता है लेकिन पैसे को भोग नहीं पाता है। ये किस कर्म के कारण से? भोगांतराय और उपभोगांतराय कर्म के कारण से। अब अपन आगे भी चलते हैं, इसके बारे में तो बहुत सारी कहानियां हैं कि क्यों नहीं भोग पाता है। हम देखते हैं एक मरणासन व्यक्ति पड़ा हुआ है और मरणासन व्यक्ति पड़ा हुआ है और मरणासन पड़े पड़े व्यक्ति जो है वो कहता है अरे मेरा बेटा, बड़ा बेटा राम कहाँ पर है? और बड़ा बेटा कहता है पिताजी चिंता मत करो, मैं आपके बिल्कुल बगल में ही बैठा हूँ। फिर पूछता है अरे मेरा सेकंड बेटा लखन कहाँ पर है? कि पिताजी आप बिल्कुल चिंता मत करो, मैं आपके बिल्कुल पैरों में ही बैठा हूँ। तो अरे मेरा तीसरा बेटा जो है भरत, वो कहाँ पर है? कि पिताजी आप चिंता मत करो, मैं भी बिल्कुल आपके पास बैठा हूँ, आप निश्चिंत रहिए, आपके सारे बेटे यहाँ पर ही है। कि मेरा चौथा बेटा कहाँ पर है? कि चौथा बेटा जो शत्रुघ्न है वो भी आपके बिल्कुल पास में ही बैठा है। अरे कमबख्तों, चारों के चारों यहाँ बैठे हो तो दुकान पर कौन बैठा है? इस प्रकार से सारा का सारा पैसा होते हुए भी, मरते हुए भी उसको धंधा पानी याद आता है, पैसा याद आता है, वो भोग नहीं पाता है, वो भोग नहीं कर पाता है। बस यही ध्यान रखना, वो अपने चीज पर जिसके भोगांतराय और उपभोगांतराय का उदय रहता है, वो इन अपनी अपने द्वारा जो अपने निश्चय की वस्तुएं रहती है उनको भी भोग नहीं कर पाता है। अगला चलते हैं वीर्यांतराय कर्म। पांचवी प्रकृति है इसकी वीर्यांतराय कर्म। वीर्य कहते हैं सामर्थ्य को, जो हमारे अंदर ताकत है, हमारे अंदर जो सामर्थ्य है, हमारे अंदर जो सक्षमता है, हमारे अंदर जो शक्ति है, उसको कहते हैं वीर्य। और उस पर जो अंतराय आ जाती है, उसको जो अंतराय डाल देता है वो वीर्यांतराय कर्म कहलाता है। महाराज ने खूब प्रेरणा करी कि अठाई करनी है, अठाई करनी है, अठाई करनी है। अभी गौतम मुनि जी महाराज साहब सब जगह जा रहे हैं और अठाई की प्रेरणा कर रहे हैं, भी चातुर्मास में अठाई करनी है। और मन महाराज साहब जब कहते हैं तो भावना भी बन जाती है, लेकिन ये वीर्यांतराय कर्म जो है वो करने नहीं देता है, उत्साह जगने नहीं देता है। और जब बाद में आती है महाराज गर्मी बहुत है, महाराज गर्मी बहुत है, हमको अठाई नहीं हो पाती है, महाराज मेरे चाय का शौक है, अगर एक चाय की छूट दे दो तो मैं अठाई कर लूं, महाराज मेरे को क्या है पानी की रात में बहुत ज्यादा प्यास लगती है। तो हमारा सामर्थ्य पर जो अंतराय डालता है, हमारी शक्ति को जो रोकने का काम करता है, वो हमारा वीर्यांतराय कर्म होता है। जो वीर्यांतराय कर्म जो होता है हमको बिल्कुल ऐसा सुकोमल बना करके रखता है कि हम किसी भी प्रकार के तप की और त्याग की बात करने लग जाते हैं। तो महाराज कहते हैं कि आज छोटा सा नियम कराते हैं और छोटा सा नियम सबके लिए कराते हैं, तो अपन क्या करते हैं, हाथ तो नहीं जोड़ते और यूं कर लेते हैं कि हमने तो हाथ ही नहीं जोड़े साहब नियम के लिए। क्यों नहीं जोड़े? क्यों नहीं जोड़े? क्योंकि हमारा सामर्थ्य नहीं रह पाता है। वीर्यांतराय कर्म का सहयोग ऐसा होता है। और महाराज तो कई बार मजाक मजाक में कह दे भी, कह भी देते हैं कि जो हाथ जोड़े उसको भी पचखान और जो नहीं जोड़े उसको भी पचखान। अब वो जो नहीं जोड़े वो फंस, फंस जाते हैं इसमें, और फंस करके उनको पचखान पालन करना पड़ता है, भले वो मजबूरी से करे चाहे वो अपनी स्वेच्छा से करे, लेकिन ध्यान रखना अपने सामर्थ्य को हम ही बढ़ा सकते हैं। कभी भी ये वीर्यांतराय कर्म तो हमको कमजोर करता जाएगा, इस कर्म का जब तक उदय रहेगा हमको कमजोर करता जाएगा और हमको कभी भी हमारी ताकत को प्रकट करने का मौका नहीं देगा। लेकिन हमको इसके हमारी ताकत को प्रकट करना है, हमारी ताकत को हम प्रकट करेंगे तो हमारे वीर्यांतराय कर्म टूटेगा। बहुत सारे एग्जाम्पल है वीर्यांतराय कर्म के, तो हम देखते हैं कई लोगों की दीक्षा की भावना बन जाती है, कई लोगों की दीक्षा की भावना बन जाती है, लेकिन वो क्या अपने सामर्थ्य को प्रकट नहीं कर पाते हैं। वो कौन सा कर्म होता है? ये वीर्यांतराय कर्म उनके सामर्थ्य को प्रकट नहीं होने नहीं देता है। और लोग कहते हैं महाराज क्या है दीक्षा तो ले लूं पर क्या है पैदल चलने में थोड़ी प्रॉब्लम है, चप्पल पहनने अगर पहनने का मौका होता तो मैं जरूर दीक्षा ले लेता। महाराज क्या है दीक्षा तो ले लूं पर मुझे क्या है थोड़ी सी यह प्रॉब्लम है, बाहर जाते हैं ना तो थोड़ा क्या है शर्म आती है थोड़ी सी। आप ये जो आप नंगे पैर चले जाते हैं ना और ये गोची देखने जो भिक्षा लेने के लिए जाते हैं उसमें मुझे थोड़ी शर्म आती है। इस प्रकार से अनेक जो बहाने बनते हैं वह बहाने ये वीर्यांतराय कर्म ही बनाता है आगे बढ़ने के लिए। इसलिए लेकिन ध्यान रखना, करने वाले के लिए अनेक सहारे होते हैं और नहीं करने वाले के लिए अनेक बहाने होते हैं। हमको अनेक बहाने यानी इस वीर्यांतराय कर्म का जोर नहीं चलने देना है।
करने वाले के अनेक सहारे होते हैं। जो कर्तव्य की बात चली थी धर्म की, जो हमारे कर्तव्य करने के हैं उसके लिए अनेक सहारे हैं। जब हमारे मन में जचेगी कि मुझे ये करना है तो देखना आप सारे के सारे आसपास वाले जो है वो आपको सहयोग करने लग जाएंगे। और जब बहाने करने लग जाओगे तो सारे जो है वो बहाने करने वालों के साथ हो जाएंगे। बस ध्यान रखना, जहां पे चाह होती है वहीं राह होती है। इस प्रकार से ये अंतराय कर्म की वीर्य अंतराय कर्म प्रकृति है। इनके बारे में एग्जाम्पल्स आदि बहुत दे सकते हैं, लेकिन समय कम है और थोकड़ा अभी ज्यादा बाकी है, इसलिए अपने को थोकड़ा भी पूरा करना है। उस इसलिए हम ज्यादा एग्जाम्पल नहीं लेते हुए इन पांच प्रकृतियों को समझने का अपन ने प्रयास किया। इस प्रकार से अपने तीन चैप्टर पूरे हो गए हैं कर्म प्रकृति का। पहला चैप्टर कर्म प्रकृति का कौन सा था? पहला चैप्टर था संदर्भ, यानी कहां से लिया गया है कर्म प्रकृति का थोकड़ा। तो पहला संदर्भ क्या, पहला जो था, पहला चैप्टर क्या था? संदर्भ। तो हमने तीन संदर्भ बताए थे, भगवती का, प्रणवना का, उत्तराध्ययन सूत्र का। दूसरा था लक्षण। लक्षण में परिभाषाएं हमने की थी, आठों ही कर्मों की परिभाषा हमने समझी थी। और तीसरा हमारा द्वार जो है वो प्रकृतियां, यानी कर्म की जो प्रकृतियां हैं वो हमने जान लिए। अब चौथा द्वार हम चालू करते हैं, कर्मों के बंध के कारण। बंध के कारण, ठीक है सर। अब बंध के कारण चालू करने के पहले बंध किसे कहते हैं ये तो समझे ना। तो बंध का मतलब क्या होता है? जुड़ना। जब आत्म प्रदेश से आने वाले कार्मण वर्गणा के पुद्गल जुड़ जाते हैं उसको कहते हैं बंध। किसको कहते हैं? आने वाले कार्मण वर्गणा के पुद्गल हमारे आत्मा के प्रदेशों से जुड़ जाते हैं उसको कहते हैं बंध। अब ये कार्मण वर्गणा के पुद्गल आते क्यों हैं? तो इसके दो कारण बताए हैं, कषाय और योग। कषाय और योग के कारण से संसार में रहे हुए कार्मण वर्गणा के पुद्गल हमारी आत्मा से आकर के जुड़ जाते हैं और क्षीर नीर की तरह इनका संबंध हो जाता है। क्षीर नीर किसको कहते हैं? क्षीर नीर का क्षीर यानी दूध और नीर यानी पानी। जैसे दूध में पानी मिल जाता है तो दिखाई नहीं देता, वैसे ही हमारी आत्मा से ये कर्म पुद्गल मिल जाते हैं। ऐसे क्षीर नीर संबंध जो हो जाता है उसको कहते हैं बंध। ठीक है साहब। अब ये बंध भी चार प्रकार का होता है। बंध कितने प्रकार का होता है? चार प्रकार का बंध होता है। तो चौथा द्वार जो बंध के प्रकार हैं उसमें अपन चल रहे हैं, उसमें बंध के जो प्रकार हैं उसकी बात कर रहे हैं। तो पहला होता है प्रकृति बंध। ठीक है साहब। पहला कौन सा होता है? एक मैसेज आया कि आवाज नहीं आ रही, आवाज बराबर आ रही है साहब? हाँ ठीक है, आ गया मैसेज, यानी कि उनके खुद के प्रॉब्लम होगी कुछ अपने उनके माइक में। हम ध्यान में ले लीजिए, प्रकृति बंध किसको कहते हैं? जो कार्मण वर्गणा के पुद्गल आकर के हमारे जुड़ रहे हैं, हमारी आत्मा पर लग रहे हैं, वो कार्मण वर्गणा के पुद्गल हमारे आत्मा का क्या नुकसान करेंगे, ये प्रकृति बंध होता है। जो कर्म पुद्गल हमारी आत्मा पर आकर के चिपक रहे हैं, जो कर्म पुद्गल हमारी आत्मा पर लगे हुए हैं, वो हमारी आत्मा का क्या नुकसान करेंगे, कौन से गुण को दबाएंगे, कौन से गुण को प्रभावित करेंगे, ये कहलाता है।
ज्ञानावरणीय कर्म क्या करता है? हमारी आत्मा के ज्ञान गुण को दबाता है। दर्शनावरणीय क्या करता है? हमारे दर्शन गुण को दबाता है। ये कहलाता है प्रकृति बंध। जो कर्म बंद किया है वो कर्म जो है वो हमारी आत्मा के कौन से गुण को प्रभावित करता है, उसकी जो प्रकृति क्या है। जैसे एग्जाम्पल के रूप में चॉकलेट खाते हैं तो चॉकलेट हमारे दांतों को सड़ा देता है, ये चॉकलेट की प्रकृति है। वैसे ज्ञानावरणीय कर्म जो हमने बांधा है वो हमारे ज्ञान गुण को दबा देता है, ये ज्ञानावरणीय कर्म की प्रकृति है। <coughs> वेदनीय कर्म जो बांधा है वो वेदनीय कर्म जो है हमारे आत्मिक सुख को दबा देता है, हमारे अव्यवहार सुख को दबा देता है और भौतिक सुख दुख में ही हमको आबद्ध करके रखता है। यह उस वेदनीय कर्म की प्रकृति है। तो जो कर्म जो जो कार्य करता है आत्मा के जिस जिस गुण को दबाता है उसको कहते हैं प्रकृति बंध। दूसरा होता है स्थिति बंध। कर्म पुद्गल जब बंधता है तो कितने समय तक हमारी आत्मा के साथ लगा रहेगा, ये जो काल मर्यादा होती है ये कहलाती है स्थिति बंध। कर्म पुद्गल जो हमारी आत्मा से बंध रहा है वो कितने समय तक हमारी आत्मा से चिपका रहेगा, कितने समय तक हमारी आत्मा के साथ लगा रहेगा, ये जो काल मर्यादा होती है ये कहलाता है स्थिति बंध। अपन बोलते हैं ना ज्यादा स्थिति के कर्म बंध रहे हैं, कम स्थिति के कर्म बंध रहे हैं। ये बंध के समय ही पुद्गल की, जैसे कर्म पुद्गल बांधे हैं, जैसे कर्म पुद्गल बांधे हैं सो, ठीक है साहब, सो वैसे तो अनंत पुद्गल बनते हैं हर समय पे, सो पुद्गल क्या करेंगे, हमारे ज्ञान गुण को ढकेंगे। तो ये ज्ञान गुण को ढकेंगे, ये प्रकृति हो गई। और ये सौ पुद्गल जो है हमारी आत्मा पर रहेंगे एक साल तक, तो एक साल तक रहेंगे, ये इसकी स्थिति हो गई, ठीक है सर। और तीसरा होता है अनुभाग बंध। तो अनुभाग बंध किसको कहते हैं? जो कर्म पुद्गल हमने बांधे हैं वो कैसा अनुभव हमको कराएंगे। जो रस होता है, जो उसकी पावर होती है, जैसे मान के चलिए हमने असाता वेदनीय कर्म बांधा, असाता वेदनीय कर्म पांच जनों ने बांधा है, पांचों के एक साथ उदय में आने वाला है, लेकिन एक से एक के तो 104 डिग्री बुखार आता है, एक के 99 डिग्री बुखार आता है, एक के 100 डिग्री आता है, एक के 102 डिग्री आता है, सबके अलग अलग आता है। तो कितने पावर से वो उदय में आएगा, कैसा हमको अनुभव कराएगा, वो जो अनुभव कराने का जो उसका प्रमाण होता है, उसका जो रस होता है, वो रस कहलाता है अनुभाग बंध। जैसे एग्जाम्पल के रूप में ये जो सौ पुद्गल बांधे हैं, ये क्या कर रहे हैं, ज्ञान ज्ञान गुण का घात कर रहे हैं और ये एक साल तक घात कर रहे हैं। और ये सौ पुद्गल क्या करेंगे, हमारे ज्ञान गुण को पचास परसेंट तक दबाएंगे। तो पचास परसेंट तक दबाएंगे हमारे ज्ञान गुण को, ये इसका पावर हो गया, ये कहलाता है अनुभाग बंध। और चौथा होता है प्रदेश बंध।
जितनी क्वांटिटी में हम पुद्गलों को बांधते हैं, कर्म के पुद्गलों को, वो कहलाता है प्रदेश बंद। तो ये सौ पुद्गल बांधे हैं ना, तो ये सौ पुद्गल कहलाता है प्रदेश बंद। वो पुद्गल सौ पुद्गल जो बांधे हैं, सौ पुद्गल तो हो गया प्रदेश। कितने प्रदेशों का अपन ने बांधा है, जितने प्रदेशों को बांधा है वो कहलाता है प्रदेश बंद। और वो सौ जो प्रदेश जो है कर्म के पुद्गल, ये कर्म के जो पुद्गल या प्रदेश हैं, वो हमारे जिस गुण का घात करते हैं वो कहलाता है प्रकृति बंद। और जितने साल तक हमारी आत्मा से जुड़े रहते हैं वो कहलाता है स्थिति बंद। और वो कितना कितना अपने गुण को दबाएंगे, कितनी उसकी शक्ति है, कैसा अनुभव अपने को आएगा, ये कहलाता है अनुभाग बंद। अब इसके लिए अपन एग्जाम्पल समझ लेते हैं और कि ये चार बंद, जब भी हम कर्म बांधते हैं तो कर्मों में चार चीजें पर एक साथ बनती है। हम केवल कर्म नहीं बांधते, हम कर्म के साथ चार चीजें बांधते हैं। वो कर्म क्या करेगा, कितने समय तक रहेगा, कितना अपने को प्रभावित करेगा और कितने पुद्गलों को बांधता है। जिस समय पुद्गलों को बांध रहा है तो कितने पुद्गलों को बांध रहा है और वो पुद्गल क्या कैसा अपने को अनुभव कराएंगे, अनुभव कराएंगे और वो कितने समय तक रहेंगे और वो कौन से गुण को प्रभावित करेंगे, ये चारों चीजें एक साथ बनती है। जैसे एग्जाम्पल के रूप में आप जो है पैरासीटामोल गोली लेकर के आए, पैरासीटामोल गोली लेकर के आए। अब पैरासीटामोल गोली है, उस पैरासीटामोल गोली का क्या काम होता है, उसकी प्रकृति क्या होती है, तो पैरासीटामोल गोली जो है वो बुखार का नाश करती है। तो उसकी प्रकृति क्या हो गई, बुखार का नाश करना, ये तो उसकी हो गई प्रकृति। उसकी स्थिति कितनी है, तो उसकी जो पैरासीटामोल गोली है उसके पीछे लिखा हुआ है कि भाई ये जो है मार्च 2022 में एक्सपायरी हो जाएगी, तो मार्च 2022 तक उसकी क्या हो गई, स्थिति हो गई। और उसकी रस बंद, अनुभाग बंद क्या होता है, अब वो पैरासीटामोल जो गोली लेकर के आए वो 500 mg की है या 250 mg की है या 1000 mg की है, ये उसकी पावर कहलाती है। जितने की लेकर के आए वो उसकी पावर कहलाती है, उसका रस कहलाता है। ठीक है सर। अब लास्ट में प्रदेश। अब पैरासीटामोल गोली जो है वो कोई तो गोल गोली होती है, कोई ये वाली साइज वाली होती है, कोई जो है बिल्कुल छोटी छोटी गोलियां भी होती है। तो ये इसके क्वांटिटी, इसकी जो साइज है, इसकी साइज जो होती है वो कहलाती है प्रदेश बंद। इस प्रकार से हम गोली के एग्जाम्पल से समझ सकते हैं, टॉफी के एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। बाजार से के, कैडबरी की टॉफी लेकर के आए, वो टॉफी का प्रकृति क्या है, टॉफी की प्रकृति है दांतों को सड़ा देगी, तो प्रकृति उसकी क्या हो गई, दांतों को सड़ाने की। उसकी स्थिति एक साल तक का उसका पीरियड, एक साल के बाद वो बेकार हो जाती है टॉफी, तो उसकी एक्सपायरी हो गई, एक साल की स्थिति हो गई। उसका अनुभाग, वो कितनी मीठी है, कितनी वो उसमें क्या क्या टेस्ट है, जो उसका टेस्ट है वो हो जाता है उसका अनुभाग। और वो किस साइज की है, छोटी साइज की है, बड़ी साइज की है, वो कहलाता है उसका प्रदेश बंद। वैसे ही हमारी आत्मा पर जो कर्म पुद्गल लगते हैं वो कर्म पुद्गल हमारे कौन से गुण को प्रभावित करेंगे, ये कहलाता है प्रकृति बंध। वो कितने समय तक आत्मा के साथ लगे रहेंगे, ये कहलाता है स्थिति बंध। और वो हमारी आत्मा को प्रभावित जो करेंगे, वो जिस गुण को, वो कितना प्रभावित करेंगे, हमारे ज्ञान गुण को दबाएंगे तो क्या पूरा का पूरा नब्बे पर, नब्बे पचानवे परसेंट दबाएंगे या दस परसेंट दबाएंगे या बीस परसेंट दबाएंगे, ये जो कहलाता है ये अनुभाग बंध कहलाता है। और कितनी क्वांटिटी में पुद्गल बांधे हैं, ये क्वांटिटी कहलाती है प्रदेश बंध। इस प्रकार से बंध के चार प्रकार होते हैं, इनको समझने का प्रयास करें। एग्जाम्पल इनके लिए और भी ले सकते हैं, शास्त्रों में लड्डू का एग्जाम्पल भी लिया हुआ है। एग्जाम्पल कोई सा भी लो, अपने को समझ में आना चाहिए कि प्रकृति बंध क्या है, स्थिति बंध क्या है, अनुभाग बंध क्या है और प्रदेश बंध क्या है। अब हम कल जो करेंगे वो प्रत्येक ज्ञानावरणीय कर्म जो है उसके बंध के कारण कौन से हैं, दर्शनावरणीय कर्म के बंध के कारण कौन से हैं, वेदनीय के बंध के कारण कौन से हैं, ऐसे आठों ही कर्मों के बांधने के कारण। क्योंकि पहले जो क्लास चल रही थी कर्म प्रकृति की, उसमें कई बार प्रश्न पूछा भी गया था कि ये कर्म कैसे बनता है, ये कर्म कैसे बनता है, वेदनीय कर्म कैसे बनता है। अब उनका जवाब आपको कल की क्लास में मिल जाएगा कि कैसे ज्ञानावरणीय बनता है, कैसे दर्शनावरणीय बनता है, कैसे आठों कर्म बनते हैं। उनका प्रश्न का जवाब प्राप्त करने के लिए आपको कल तक का इंतजार करना पड़ेगा। इस प्रकार से ये कर्म प्रकृति में चार प्रकार के बंध जो होते हैं वो आपको बता दिए हैं। आप जिन किन्हीं के कोई प्रश्न हो उन प्रश्नों को रख दीजिए ताकि उनका समाधान करने का प्रयास अपन कर सकें।
चंद्रकला जी, चंद्रकला जी,
ये अनम्यूट हो रही
आपकी आवाज आ रही है?
हैंड लगाई।
चंद्रकला जी, आप क्वेश्चन पूछ रहे हैं? प्रेरणा चौड़िया जी, प्रेरणा जी,
हेलो, जय जिनेंद्र सा।
जय जिनेंद्र साहब।
अ, मुझे ये पूछना था कि जैसे अपन अ, उपभोग परिभोग जो प्रतिक्रमण में पढ़ते हैं और यहाँ जो हम अ, भोग उपभोग की बात कर रहे हैं, तो इन दोनों में क्या डिफरेंस है?
देखिए, यहाँ पर जिसको भोग कहा गया है वहां पर उसको उपभोग कहा गया है, यहाँ पर जिसको उपभोग कहा गया है वहां पर उसको परिभोग कहा गया है। ठीक है सर?
ओके, मतलब डिफरेंस कुछ भी नहीं है, बट वर्ड अलग यूज कर रहा है अपन ने।
हेलो।
यहाँ पर जो भोग है ना वहां पर उसको उपभोग कहा है, और यहाँ पे जो उपभोग है उसको वहां पे परिभोग कहा है।
मतलब अ, भाव में कोई फर्क नहीं है, बस हम वर्ड दूसरा यूज कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल सही है।
ओके ओके, जय जिनेंद्र साहब, thank you.
Kalpana ji,
जय जिनेन्द्र साहब।
जय जिनेन्द्र साहब।
अभी आपने बताया कि नीच कुल और नीच संस्कार होते हैं ऐसा,
हम्म, हम्म।
तो उसमें अपन जैसे हरिकेशी मुनि का लेते हैं कि उसमें तो नीच कुल था लेकिन संस्कार तो उनके उच्च थे, उसको कैसे समझना?
देखिए, संस्कार जिसके उचित है, हरिकेशी मुनि के नीच कुल में पैदा हुए, लेकिन दीक्षा लेते ही उनके उच्च गोत्र का उदय हो गया, क्योंकि उनके संस्कार ऊंचे थे। दीक्षा जो लेता है, जो साधु बनता है, उसके नीच कुल का, नीच गोत्र का उदय नहीं रहता है, उसके संस्कार ऊंचे हो जाते हैं। इसलिए हरिकेशी मुनि के जब नीच कुल में पैदा हुआ उस समय नीच गोत्र का उदय था, लेकिन संस्कार इतने जबरदस्त थे कि उन्होंने अपने नीच गोत्र का परिवर्तित करके उच्च गोत्र का उदय लेकर के आ गए।
Thank you.
Vinay ji, Vinay ji Chordia,
हाँ सर। सर ये गोत्र कर्म में जो आपने बताया सर, द्रव्य गोत्र और भाव गोत्र को बता दीजिए।
गोत्र कर्म के दो बताए।
हाँ, द्रव्य गोत्र यानी कि जो कुल अपने को प्राप्त हुआ है, जैसे अपने को जैन कुल अभी प्राप्त हुआ है, जैन कुल उच्च गोत्र का उदय है अपने को, लेकिन ये उच्च कुल का उदय जो हुआ है, इस उच्च कुल के उदय में अगर हम संस्कारों से नीच, नीच कुल के कार्य करने लग जाएंगे तो उच्च गोत्र का उदय खत्म हो जाएगा और नीच गोत्र का उदय हमारे आ जाएगा।
नहीं, पर द्रव्य और
और भाव गोत्र में सर
भाव गोत्र जो है वो संस्कार की अपेक्षा ही है। अगर हम जैन कुल में पैदा हुए हैं और जैन कुल के ही संस्कार है हमारे, तो द्रव्य गोत्र से भी उच्च गोत्र है और संस्कारों से भी हमारे भाव गोत्र से भी उच्च गोत्र का ही उदय है।
एक सर ये संदर्भ आपने बताया जो शास्त्र के नाम बता दीजिए।
वो तो भगवती सूत्र और प्रज्ञापना सूत्र और उत्तराध्ययन सूत्र, तीन जगह से ये थोकड़ा लिया गया है।
भगवती सूत्र,
भगवती सूत्र, प्रज्ञापना सूत्र और उत्तराध्ययन सूत्र का तैंतीसवां अध्ययन।
प्रज्ञापना सूत्र, उत्तराध्ययन।
हम्म। भगवती सूत्र का तो, ए, पन्नवना सूत्र का तो तेईसवां पद है।
Thank you sir. तेईसवां सर।
हाँ, और भगवती सूत्र का, अ, शतक आठ उद्देशक नौ,
उद्देशक
नौ, शतक आठ उद्देशक नौ में कर्म प्रकृति का बंध के कारण दिए हैं और उदय के कारण दिए हैं, और प्रज्ञापना सूत्र के, अ, तेईसवें पद में
तेईसवें और उत्तराध्ययन में सर
तैतीसवां, thirty three.
Thirty. Thank you sir, thank you so much.
Jyoti ji,
हाँ सर, जय जिनेंद्र सर।
जय जिनेंद्र साहब।
सर मैं ये पूछना चाह रही थी कि जैसे म-, मतलब मैं जिस जगह में रहती हूँ, जैसे थोड़ा सीमेंट प्लांट की कॉलोनियाँ थोड़ी इंटीरियर रहती है, तो यहाँ तो अंदर में कभी साधु संतों का मतलब लाभ ही नहीं मिल पाता है। मन में बहुत वो ग्लानि सी बनी रहती है कि न तो हम उनको दान दे सकते, न ज्ञान का लाभ प्राप्त कर सकते, न व्ययावृत्ति कर सकते, तो हम क्या करें फिर?
देखिए, एक संन्यासी हुए हैं बाबा जी, वो कहते हैं नहीं चलने की वेदना में ही चलने की रुचि निहित होती है, है ना। नहीं चलने की वेदना, जिसको मान लीजिए अगर कोई अच्छा पथ मिल गया, है ना, कई लोग कहते हैं ना कि चलना चा, चलना चाहते हैं पर चल नहीं पाते हैं, यानी करना चाहते हैं पर कर नहीं पाते हैं, लेकिन नहीं कर पाते, उसकी वेदना हमेशा रहनी चाहिए।
जी। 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 जी।
आपको साधु सन्यासियों का योग नहीं मिलता है, उसकी वेदना है, इसलिए आपने ये प्रश्न पूछा। अगर आपको वेदना नहीं होती तो आप ये प्रश्न नहीं पूछते। आपको ये वेदना जो जगी है ना, ये कर्मों को काटने वाली है। आपको योग मिले या नहीं मिले, अगर योग मिल जाता है तो बहुत बढ़िया बात है, नहीं मिले तो ये वेदना हमेशा बनाए रखना कि मुझे साधु सन्यासियों का योग मिलेगा तो मैं उनकी सेवा पूजा है, उनको सुपात्र दान दे करके और लाभ प्राप्त कर सकूंगी। आपने जीर्ण सेठ और और पूरन सेठ का एग्जाम्पल सुना ही होगा, उससे आप अपने अपनी भावना बना करके रखें और प्रतिदिन खाना खावें, उसमें एक मिनट के लिए सारी थाली परोसने के बाद एक मिनट तक भावना जरूर भावे।
जी।
अपने को मालूम है हमारे गांव में साधु नहीं है, सन्यासी।